हेलो दोस्तों, कैसे हो? I hope के बहुत ही बढ़िया होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस प्रकार से आप फेसबुक एप्लीकेशन पर आप अपने स्टोरी के अंदर कोई भी लिंक को लगा सकते हैं। दोस्तों अभी दोस्तों अभी बहुत से लोगों को प्रॉब्लम आ रहा है कि जो उनका लिंक है वो स्टोरी के अंदर नहीं लग रहा है। तो दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले एक सेटिंग करना होगा। उस आपके जो स्टोरी है उसके अंदर आप उसके अंदर आपका जो लिंक है वो लगेगा। इस तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना जो प्रोफाइल है इस पर चले जाना है। प्रोफाइल पर चले जाने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, थ्री डॉट का देख सकते हो। यहाँ पर थ्री डॉट के ऑप्शन पर यहाँ से क्लिक करना होगा, ठीक है। थ्री डॉट के ऑप्शन पर यहाँ से क्लिक कर लेना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको नीचे टर्न ऑन प्रोफेशनल मोड आपको देखने को मिल जाता है, तो इसको यहाँ से आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से एक बार से फेसबुक को यहाँ से इस प्रकार से हटा देना है और उसके बाद से फिर से इस यहाँ से ओपन कर लेना है। आपका जो अकाउंट और पेज है वो एक प्रोफेशनल पेज अकाउंट बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से आपको क्रिएट स्टोरी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं दोस्तों सिंपल से जो भी आपका वीडियो है उस पर क्लिक कर लेना है। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से कोई आपका जो लिंक है उसको यहाँ से आपको ऐड करने के लिए तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ से लिंक को कॉपी करना होगा। उसके लिए दोस्तों यहाँ से मैं यूट्यूब पर चला जाता हूँ और यहाँ से मेरे ही वीडियो का यहाँ से लिंक को मैं यहाँ से कॉपी कर देता हूँ। उसके बाद मैं चला जाऊँगा फेसबुक एप्लीकेशन के अंदर और दोस्तों उसके बाद यहाँ से स्टोरी के अंदर चले जाना, ठीक है। स्टोरी के अंदर आप आ जाओगे इस प्रकार से, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ से देख सकते हो सी मोर का एक ऑप्शन है, तो सिंपल सा इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ से एक लिंक का एक ऑप्शन आपके सामने एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, सिंपल सा इस ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है और यहाँ से जो लिंक है वो कॉपी किया था वो यहाँ से पेस्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ से ऊपर से देख सकते हो आपके सामने ऐड का एक ऑप्शन है, सिंपल सा ऐड के ऑप्शन पर ऐसे क्लिक कर लेना है। ऐड के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करते हो तो दोस्तों आपका जो लिंक है इसके अंदर यहाँ से लग चुका है, यहाँ से आपका जो लिंक है वो यहाँ से लग चुका है। तो सिंपल से आपको यहाँ से शेयर के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। शेयर के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करते हैं दोस्तों तो आपका जो स्टोरी के अंदर आपका लिंक है वो यहाँ से लग जाएगा। आप दोस्तों इस प्रकार से आप फेसबुक पर अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इस प्रकार से अपनी जो प्रॉब्लम को सॉल्व करके अपना जो अपनी जो स्टोरी के अंदर लिंक को ऐड कर सकते हो।